हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर इनको देख लेना। दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएंगे। फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। बहुत ही शानदार ये वीडियो है दोस्तों, बिल्कुल भी इसको आगे पीछे करके मत देख लेना, पूरा फ्लो बिगड़ जाएगा। बहुत कुछ सीखने को आप लोगों को यहाँ पे मिल सकता है। सो दोस्तों, बात हो रही है STOCK MARKET की, तो नो डाउट आप लोगों को पता है STOCK MARKET मतलब सिर्फ उसी से रिलेटेड नहीं होता है। मतलब अगर हम लोग बात करें डोमेस्टिक लेवल से या फिर इंडिया में ही सारी चीज़ें चलती है, इंटरनेशनल लेवल पे जो बातें चलती है वो भी आपको पता होनी चाहिए। I hope आप लोग एग्री करते होंगे। एंड मज़ेदार बात यह है दोस्तों कि मतलब जो भी चीज़ें बाहरी दुनिया में होती है उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपके स्टॉक के ऊपर भी हो सकता है, राइट। सो ऐसी एक बहुत बड़ी एक्टिविटी फिलहाल बाजार में चलती हुई देखने को अभी मिल रही है। एक बहुत बड़ी खबर फिलहाल सामने आ रही है। सो नो डाउट आप लोगों ने इसके ऊपर फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। सो खबर है दोस्तों ब्राज़ील से रिलेटेड। यस, ब्राज़ील अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो एक पर्टिकुलर अगर हम लोग प्रोडक्ट की बात करें इसके चलते बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। हर एक कंट्री का ना दोस्तों अपना अपना एक मतलब बोलते हैं ना ऐसा मतलब, अ, पॉपुलैरिटी होता है किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड। तो दोस्तों ब्राज़ील की अगर हम लोग बात करें तो कॉफ़ी के लिए ब्राज़ील आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा उनके पास इतने ज़्यादा खेत है ना कॉफ़ी से रिलेटेड, मतलब शायद ही किसी और कंट्री के पास हो। बहुत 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 ज़्यादा आप लोगों को फसल मिलेंगे कॉफ़ी से रिलेटेड। जो हम लोग कॉफ़ी पीते हैं ना, यस मैं उसकी यहाँ पे बात कर रहा हूँ। सो, यहाँ पे ये जो खबर है दोस्तों ये कॉफ़ी स्टॉक से रिलेटेड होने वाली है। सर हमारे पास नहीं है, चलो स्किप कर दो, बहुत इंटरेस्टिंग लर्निंग मिस कर दोगे। मैं अगेन कह रहा हूँ, अगर मार्केट में अगर आपको लंबा जाना है तो आपके पास जो शेयर्स नहीं हो उससे रिलेटेड भी आपको सीखना पड़ेगा। सो, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, देखिए अगर आप कॉफ़ी STOCKS में निवेश करते हो तो आपको कैसे मतलब दुनिया के सबसे बड़े मार्केट के ऊपर भी फोकस रखना पड़ता है, और ऐसी ही एक ज़बरदस्त खबर यहाँ पे सामने आ रही है। सो एग्जैक्टली खबर क्या है तो दोस्तों आप देख सकते हैं, इसके पहले भी हम लोगों को यहाँ पे नवंबर के वक्त यहाँ पे एक खबर यहाँ पे सामने आई थी कि ब्राज़ील में जो कॉफ़ी के जो क्रॉप की अगर हम लोग बात करें, खेत की यहाँ पे बात करें, तो वापस यहाँ पे रिबाउंड की बात यहाँ पे फिलहाल सामने आ रही थी कि कमबैक की बातें यहाँ पे फिलहाल सामने यहाँ पे आ रही थी। पर दोस्तों अभी यहाँ पे हम लोग को एक बहुत बड़ी नेगेटिव खबर यहाँ पे देखने को मिल रही है। किससे रिलेटेड है नेगेटिव, नेगेटिव खबर? तो दोस्तों वो खबर है यहाँ पे हेवी रेन से रिलेटेड। यस, हेवी रेन की अगर मैं बात करूँ, देखिए खेती के लिए पानी तो ज़रूर चाहिए, बट इतना ज़्यादा पानी मत डाल देना कि पूरा मतलब खेती ख-, खराब हो जाए। सो आप लोगों ने सुना होगा कि कभी-कभी इतना ज़्यादा बारिश हो जाता है कि फसल ही ख़राब हो जाती है। सेम चीज़ अभी ब्राज़ील में हम लोग को होते हुए देखने को मिल सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर मैं आपके सामने क्रिएट करने वाला हूँ, तो फोकस रखना। देखिए ब्राज़ील दुनिया में मतलब सबसे ज़्यादा कॉफ़ी से रिलेटेड हम लोग को चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलती है, बड़े बड़े फसलें हैं वहाँ पे। एंड यहाँ पे माना जा रहा है दोस्तों नॉर्थ ईस्ट की बात करें, ब्राज़ील के नॉर्थ ईस्ट की, सो उस साइड पे हम लोग को बहुत ही भारी, बहुत ही भारी बारिश देखने को मिल रही है। एंड ये बताया जा रहा है कि ये बारिश तो अभी ब्राज़ील के जो कॉफ़ी के जो फसलें हैं वहाँ तक तो पहुँचने ही वाली है एंड सब कुछ मतलब तबाही होने वाला है। सो इसका आउटकम क्या आएगा अगर ये जो नॉर्थ ईस्ट पे हम लोग को ये इतना हेवी रेन अगर कॉफ़ी के फसलों के ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा तो कॉफ़ी की फसलें तो बर्बादी हो जाएंगी। सो यहाँ पे एग्जैक्टली आउटकम क्या आएगा? सो दोस्तों ये चीज़ समझाने के लिए हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये इतना बड़ा मार्केट है कॉफ़ी से रिलेटेड, पकड़ कर चलो, ठीक है, पूरा मार्केट है कॉफ़ी से। अभी देख के चलो कि ये देखिए ये ब्राज़ील है और ये ब्राज़ील का ये जो कॉफ़ी का मार्केट है अभी ख़राब हो गया, पकड़ कर चलो। तो यहाँ पे क्या रहेगा, बस इतनी सी कॉफ़ी अवेलेबल रहेगी। क्या आप रिलेट कर पा रहे हो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि पहले यहाँ पे डिमांड रहती थी, राइट, और इतनी कॉफ़ी अवेलेबल होती थी। अभी इसमें से अगर इतनी कॉफ़ी चली गई, सो डिमांड यहाँ पे इतने की है और सप्लाई सिर्फ इतने का रहेगा, तो क्या होता है, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। जब डिमांड बहुत ज़्यादा होता है एंड सप्लाई बहुत ही लिमिटेड होता है तो उस प्रोडक्ट के दाम आसमान छू जाते हैं, वो चीज़ें बहुत ही महंगी हो जाती है। सो कस्टमर के लिए बुरी बात है वो, पर एज अ कंपनी उन कंपनीज के लिए बहुत ही पॉजिटिव साइन यहाँ पे रहेगा। सो दोस्तों जो इंडियन कॉफ़ी वाली जो कंपनीज है वो यहाँ पे खुश हो जाएगी, क्योंकि अभी इंटरनेशनल लेवल पे आप लोगों को कॉफ़ी के दाम बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। एंड यही रीज़न है दोस्तों, आज के दिन आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि जो कॉफ़ी वाले STOCKS है आप लोगों को उसमें ज़बरदस्त जंप देखने को मिली होगी। जैसे ही न्यूज़ सामने आई इंटरनेशनल मार्केट पे पब्लिश हो गई, ये देखिए कॉफ़ी के STOCKS. अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। टाटा कॉफ़ी कितना भागा, नौ परसेंट। क्या पूरे दिन में भागा? बिल्कुल भी नहीं। आखिरी के चंद कुछ यहाँ पे घंटे की बात करें उसको पकड़कर अगर मैं बात करूँ सवा नौ परसेंट की तेज़ी। क्यों टाटा कॉफ़ी खुश हुआ यहाँ पे? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे अभी क्या हो जाएगा, डिमांड तो है कॉफ़ी का, बट सप्लाई कम हो सकता है, क्योंकि इतनी अगर बड़ी फसल अगर बर्बाद हुई कॉफ़ी की ब्राज़ील पे, सो यहाँ पे एंड टाटा कॉफ़ी के और ऑलरेडी बहुत ज़्यादा स्टॉक पड़ा हुआ है गोडाउन पे, सो नो डाउट इसका बहुत ही अच्छा खासा फ़ायदा ये उठा सकते हैं। जो चीज़ पहले ही ये सौ पे बेचने मतलब बेचने वाले थे, सब कुछ उनका प्लानिंग चल रहा था, सडनली पता चला कि जो चीज़ वो बेच रहे हैं उसका अभी क्या होने वाला है, शॉर्टेजेस होने वाले हैं, और तो क्या हो जाएगा, नो डाउट दाम उसी चीज़ के ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जो जिससे वो एक्सपेक्ट करते कि सौ रुपया उनको मिल सकता था फॉर एग्जांपल, उससे शायद से उनको सौ से तो ज़्यादा ही मिलेगा। अभी कितना मिलेगा वो डिपेंड करता है कि इंटरनेशनल मार्केट में कैसे दाम बढ़ते हैं उसके ऊपर। एंड इसी के चलते आप देख सकते हैं दोस्तों टाटा कॉफ़ी के भी दाम हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। देखिए शेयर खरीदना नहीं खरीदना वो अलग बात है, बट ये इन चीज़ों से रिलेटेड आपको नॉलेज होनी चाहिए। मार्केट में रहना तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। मेरे खुद के पोर्टफोलियो में टाटा कॉफ़ी के शेयर्स नहीं है, मैं आपको बताना चाहूँगा, राइट। एंड इसके ऑल्टरनेटिव में आप कौन सा स्टॉक देख सकते हो वो भी मैं बताऊंगा। पहले चेक कर रहे थे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखा गया तो ठीक है, मार्केट में मतलब देखा गया तो स्टॉक तो ऊपर है, बट इतना कोई ग्रेट स्टॉक तो मुझे नज़र नहीं आ रहा है। ठीक है, ओके ओके स्टॉक लग रहा है यहाँ पे। अप्स एंड डाउन्स बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही साइडवेज चलने के बाद भी तेज़ी पुराने लेवल पे ही आ रही है, ऐसा कोई सुपर डुपर ब्रेकआउट भी देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, सो टाटा कॉफ़ी की बात करें तो नंबर्स भी हम लोगों ने देखने चाहिए तो देख ली सकते हैं आप लोग। कंपनी के पीएनएल देख लेते हैं 2010 से, क्योंकि सिर्फ न्यूज़ सुन के बहुत सारे रिटर्न स्टार जंप करते हैं, ऐसा नहीं है। ठीक है, न्यूज़ पॉजिटिव है। सेल्स देख लेते हैं 1200, 1300, 1500, 1600, देन अगेन 1600, देन अगेन 1600, तीन तीन साल में सेम ही, देन अगेन 1500 नीचे आ गया, फिर अगेन 1600, देन अगेन 1500। आप देख रहे हो कोई ग्रोथ नजर नहीं आ रही, एकदम सुपर डुपर ग्रोथ नहीं। ठीक है, ओके, फ्लैट फ्लैट चल रहा है। फ्लैट फ्लैट मतलब एक बैट्समैन अगर यहाँ पे 30 रन बना रहे, ठीक है, फिर बना रहे 32, ठीक है, फिर 34, तो ग्रोथ मतलब दो दो रन तो एक्स्ट्रा बना रहे, बट इसको कोई ग्रोथ थोड़ी बोलते हैं, थोड़ा सा लंबा ग्रोथ होना चाहिए। सो सेम टाइप हम लोग को यहाँ पे टाटा कॉफ़ी के भी स्ट्रक्चर में देखने को यहाँ पे मिल रहा है कि ठीक है, जो प्रॉफिट था यहाँ पे 200, 250, 200, 250 के रेंज में, 300, 300, 350, ऐसा ही हम लोग को अभी थोड़ा थोड़ा 400 करके जा रहे हैं। सो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इतना कोई सुपर डुपर नहीं है। 10 साल पहले की ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 20 के करीब जा रहा था, जो अभी भी हम लोग को उसी रेंज में देखने को मिल रहा है, 17 के आसपास। सो देखा गया तो स्टॉक स्टडी करने के लिए ठीक मुझे यहाँ पे लग रहा है। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो कितना है, 57%। देखिए टाटा का नाम है ना, तो समझ लेना कि प्रमोटर होल्डिंग अच्छा ही रहेगा। 57, एफ एस डी एस भी ज़्यादा इंटरेस्टेड यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, पब्लिक 37% है। तो ये चीज़ें हम लोगों ने देखनी है। नो डाउट न्यूज़ बहुत ही अच्छी है, इनके शेयर होल्डर को फ़ायदा भी हो सकता है, but as a fresh investment करने के लिए ऐसा बस एक न्यूज़ सुन लिया, अभी थोड़ी ना बारिश का लाइफ टाइम चलने वाली थोड़ी है वहाँ पे, कभी तो रुक जाएगी वापस, ये साइकिल है, कभी ना कभी वहाँ पे चलेगा, कभी यहाँ पे भी आ जाएगा। तो न्यूज़ अच्छी है नो डाउट, बट ऐसा लगता है कि ट्रेडिंग वाली न्यूज़ है, मतलब थोड़ी देर के बाद इसका असर भी चला जाएगा एंड वापस वहाँ पे हम लोग को सारी चीज़ें रिकवर होती हुई देखने को मिलेगी, जैसे कि सेम नवंबर में देखने को मिली थी। सो टाटा कॉफ़ी को आप स्टडी कर सकते हो। देन एक और कंपनी सीसीएल प्रोडक्ट, ये भी तो कॉफ़ी वाला ही, ये देखिए सेम सेम एक ही टाइप पे हम लोग को ये जैसी न्यूज़ पब्लिश हुई स्टॉक रॉकेट बन गया। ये कितना भागा, 9.5%। इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न क्या रहेगा, आ, इतना कुछ खास नहीं, ओके ओके ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। छोटी कंपनी है यहाँ पे, तो सीसीएल प्रोडक्ट भी अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। सेल्स क्या है इस कंपनी के, मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे एस पी एन एल ही हम लोग देख रहे हैं, दो two eighty, three fifty, four ninety, five hundred, ठीक है, छः सौ, सिक्स, साढ़े छः सौ, six seven seven, seven hundred, eight hundred, eight hundred and nine. Okay okay performance इतना कोई, जैसे मैंने बोला ना कि इतना सुपर डुपर नहीं है। एंड वैसे भी चार्ट पैटर्न से अंदाज़ा आता है, जिसके सेल्स सुपर डुपर होते हैं ना, वो चार्ट पैटर्न ऐसे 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 भागता है। तो ये सिर्फ सुनने के लिए ठीक मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे, खराब नहीं है कंपनी नो डाउट, बट वो ग्रोथ नज़र नहीं आ रही। टाइम वैल्यू ऑफ मनी बोलते हैं ना कि आपका पैसा तो ग्रो हो जाएगा, बट उसके लिए बहुत लंबा खेलना पड़ेगा आपको, तो उस टाइप का ये स्टॉक नज़र आ रहा है। प्रमोटर कितना है, 46, ठीक है, एफ आई एस नौ सवा नौ, डी आई एस अच्छे दिख रहे हैं, साढ़े सत्रह परसेंट है। पब्लिक की बात करें तो 26%। तो नो डाउट अगर आपको जाना ही है कॉफ़ी में तो आप लोग जा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं कि खराब ही हो गया करके, बट ये दो कंपनी आपके रडार के ऊपर होनी चाहिए। अभी आ जाते तीसरे कंपनी की ओर, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, सर शायद से आप कुछ गलत बोल रहे हो, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट ये तो चाय से रिलेटेड बहुत ज़्यादा फेमस है, आप कॉफ़ी में कहाँ पे लेके आ गए इसको? तो नहीं दोस्तों ऐसी बात नहीं, आप आपने जो सोचा है वो बिल्कुल सही सोचा है, पर यहाँ पे थोड़ा बहुत मतलब जैसे ही न्यूज़ आई आप देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे भी टाटा कंज्यूमर में थोड़ी सी हल्की सी जंप आई एंड थोड़ा बाद, बाद में ट्रेडर लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग भी कर ली। सो यहाँ पे जितना ये भागना चाहिए था बिल्कुल डिजर्व करता था, क्योंकि ये कॉफ़ी से रिलेटेड डायरेक्टली कोई काम नहीं करता है। तो फिर इनडायरेक्टली क्या बात है, तो इनडायरेक्टली बात करने के लिए थोड़ा मुझे पीछे आना पड़ेगा। कहाँ पे? टाटा कॉफ़ी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की ओर। मतलब चलो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न वही टाटा कॉफ़ी अभी जो दिखाया प्रमोटर में, यहाँ पे क्लिक करके देख लेना तो आपको नाम मिलेगा कौन, देखिए टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, यस। तो इसीलिए थोड़ा बहुत फ़ायदा इसको हम लोग को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। So rather than Tata coffee select करने से अच्छा या फिर सीसीएल प्रोडक्ट में जाने से अच्छा, मैं, अगर मुझे जाना होता तो मैं टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट की ओर यहाँ पे इस न्यूज़ के चलते इसको ज़्यादा मैं फोकस में रखता। ये मेरा खुद का स्टडी के हिसाब से ये बात मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि बजाज फाइनेंस, सो बजाज फाइनेंस भागता है तो तभी बजाज फिनसर्व भी भागता है। क्यों? क्योंकि बजाज फाइनेंस के 51% शायद से चेक कर लेना एक बार, 51-52% शेयर किसके पास है? बजाज फिनसर्व के पास है। सो ये भी चेक करना होता है कि कौन है इसकी होल्डिंग कंपनी। सो यहाँ पे हम लोग नो डाउट कह सकते हैं, यहाँ पे टाटा कंज्यूमर की बात करें तो टाटा कॉफ़ी के मैक्सिमम शेयर मतलब पूरे के ही प्रमोटर के शेयर्स इन्हीं के पास है, तो इसीलिए इस कंपनी को भी उतना ही ज़्यादा फायदा यहाँ पे डायरेक्टली नहीं बट इनडायरेक्टली यहाँ पे ज़रूर होगा। सो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर हम लोग किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट में, किसी भी पर्टिकुलर शेयर में, कंपनी में अगर आप निवेश कर रहे हो तो आपको कैसे दुनिया भर के मार्केट के ऊपर जो खबर रहते हैं उसके ऊपर आप लोगों को फोकस यहाँ पे रखना पड़ता है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से आप लोगों को कोई भी मदद मिली होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।